नमस्कार वश्णतायादो आप देख रहें जी टीवी नीव घरोडा भास्पा की के सरकार में किसानों के हीतों को देखते हैं वे फसलों के पड़ाये दां आजपा किसान मोच्चा करना के जिला ध्याज 37 राडा ने कहा कि 29 जुलाई को घरोडा की नई अलाजबंडी में होने वाली धान किसान रेली एतिहासिक होगी जिसमें तीन जी लोग पानी पड़ करना कैथा से 20,000 से जादा लोग अपने साधनों से रेली में पहुचेंगे राडा भारोडा की नई अलाजबंडी में अपने कर्याने में पतकारों से बाचित कर रही थी अर्जे जन्ता पार्टी की जो नीटिया जो सरकार की पोलिसी और अबेरी जो हैमस्टी पे जो सरकार ने बढ़ाया उसके उफलक्स में मने मुखाय मंत्री जी ये बहुर बड़ी रेली हमारे तीन जिलों की गरोना में रखी गई है और सभी कर्यकरता उस रेली को कामियाब करने की लिए दिन रात मैनेश कर ये रेली तीन जिलों की करनाल, पानिकर्थ और कैथल के कर्यकरता हों की रखी गई है इसमें हर कर्यकरता चाहिए वो किसी मौर्ची से संबंदित हो, चाहिए भारते जन्ता पार्टी का कर्यकरता किसी वी रूप में बूस्तर तक जाकर पार्टी की नेथियों को निच्ज़ता कर ले जाकर मने मुख्यमंत्री जी का अभार वेक्ट हम सब कर्यकरता मिन कर इसी स्क्राइब में बारके जन्ता पार्टी में ये रेली रखी है और आपके बीच में आड़े का मौका मिला मैं आपके दुआरा मेडिया के माज़म से सबी कार्यकरताओं से भी अपील करूँगा कि किसान मौर्चा दिन रात कर इस रेली को कामियाब करने के लिए हम कोई कसाद मित हो देगी ये रेली बहुत बड़ी और एतिहासिक रेली होगी कि तीन दिलों के कार्यकरताओं से भाग लेंगे और सभी विसे पर मुख्यमंट्री जी जो सौकात दी है परदेश की जंता को उसको मुख्यमंट्री जी और हमारे हर्याना के बहुती पूरों मेराक्य द्यकराइक किसान मौर्चा के ओं प्रकार धंकर जी हमारे किसान मौर्चा के परदेश अद्यक्स बाइस समय वाठी जी और हमारे जिले के चारों विधायक इसमें सभी जो तीन जिले इसमें सामिल होंगे उसमें स्वागत के रूप में पूरा जिला इस दिली को कामियाब करने के लिए दिन राप मैनत करें